पठान जैसे ही ब्लॉकबस्टर हुई, उसके बाद पब्लिक की जवान से उम्मीदें बढ़ गई हैं। शाहरुख खान की इस फिल्म को साउथ के सक्सेसफुल डायरेक्टर एटली बना रहे हैं। अचानक से IMDb पर फिल्म का प्लॉट Leak हो गया। फैंस पागल हो गए, बोल रहे हैं कि ये क्या बात हुई, या मेकर्स छुप छुपा कर पूरी पिक्चर बना रहे हैं। ऐसे में फिल्म का प्लॉट Leak कर देने का क्या मतलब है? IMDb पर जो फिल्म की स्टोरी लाइन बताई गई है वो कुछ यूं है। एक आदमी को ऐसी गलती की सज़ा मिलती है जो उसने की ही नहीं। ये घटना उस व्यक्ति को कैसे प्रभावित करती है और वो उससे कैसे उभरता है, वो उन लोगों से कैसे निपटता है जिन्होंने उसे इस झमेले में फंसाया। ये फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन है जो बिल्कुल सुनने में सिंपल लग रही है। लोगों का मानना है कि वाकई ये जवान की स्टोरी लाइन हो सकती है, क्योंकि एटली की पिक्चरें बिल्कुल बुनियादी मसालों पर बेस्ड होती हैं, मगर उनमें इतना सारा मसाला और एक्शन डाल दिया जाता है कि दर्शकों को मज़ा आ जाता है। फिल्में ब्लॉकबस्टर भी हो जाती हैं। और शाहरुख खान ने कंटेंट ड्रिवन सिनेमा बनाने के लिए तो एटली के साथ फिल्म करना चुना नहीं था। वो खुद हिट फिल्मों का सुका देखकर आ रहे हैं। जब उन्होंने पठान जैसी फिल्म कर ली तो जवान की इस कहानी पर भी फिल्म कर सकते हैं, बेशर्त कि वो टिकट खिड़की पर सफलता की गारंटी दे। अब थोड़ी सी बात यहाँ पर जवान की भी कर लेते हैं। जवान एक एक्शन फिल्म है। इसमें शाहरुख खान के साथ नयनतारा, सान्या मल्होत्रा, प्रियमणि, सुनील ग्रोवर और योगी बाबू जैसे एक्टर काम कर रहे हैं। फिल्म में दीपिका पादुकोण के भी एक छोटे से रोल में दिखाई देने की खबरें हैं। फिल्म के विलन का रोल कर रहे हैं विजय सेतुपति। इस फिल्म में विजय अपना बॉलीवुड डेब्यू करने जा रहे हैं। जवान में शाहरुख खान के डबल रोल में नजर आने की भी खबरें हैं। इन खबरों को हवा इसलिए मिली क्योंकि एटली डायरेक्टेड फिल्म बिगिल में थेलपति विजय ने भी डबल रोल किया था। उन्होंने फिल्म में बाप और बेटे दोनों का रोल किया था। जवान में भी ऐसे ही कुछ होने की खबरें हैं। इस फिल्म की शूटिंग सितंबर 2021 से पुणे में शुरू हुई थी। उसके बाद से फिल्म की क्रू मेंबर्स ने मुंबई, हैदराबाद, चेन्नई और औरंगाबाद जैसे शहरों में शूट किया। इन दिनों शाहरुख खान जवान के साथ-साथ राजकुमार हिरानी की फिल्म डंकी की भी शूटिंग में व्यस्त हैं। इसके अलावा वो अप्रैल में सलमान की टाइगर 3 के लिए अपने कैमियो भी शूट करेंगे। जवान 2 जून 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज के लिए शेड्यूल है।